जर्मनी में एक ऐसी रेल सेवा है जिसकी ट्रेनें लटकती हुई चलती हैं। साल 1901 में शुरुआत की गई यह रेल सेवा जर्मनी के वुप्परटल नामक इलाके में चलाई जाती है। इन ट्रेनों में रोज करीब बयासी हज़ार लोग यात्रा करते हैं। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस तरह के रेल सेवा किसी भी दूसरे देश या किसी भी शहर में नहीं बनाई गई। आपको बता दें, हवा में लटकती हुई चलने वाली इस Hanging train अब तक सिर्फ़ एक ही बार गंभीर हादसे का शिकार हुई है। साल 1911 में हुई इस दुर्घटना में ये ट्रेन वुप्पर नदी में गिर गई थी, जिसमें पाँच लोग मारे गए थे और करीब पचास लोग घायल हुए थे। इसके अलावा हुई दुर्घटना साल 2008 और साल 2013 को मामूली दुर्घटना करार दिया गया था, जिसमें किसी की मौत नहीं हुई थी। करीब तेरह दशमलव तीन किलोमीटर लंबाई वाली ट्रैक पर चलने वाली ये Hanging train नदी से करीब इकतीस फीट ऊपर चलती है। बिजली से चलने वाली इस ट्रेन के सफ़र में रुकने के लिए कुल बीस स्टेशन बनाए गए हैं। उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक अपने औद्योगिक विकास के चरम पर पहुँचे वुप्परटल शहर में उस समय सामान ढोने और पैदल चलने वाले लोगों के लिए सड़कें तो थी, मगर ज़मीन पर चलने वाली ट्रेनें बड़ी मुश्किल से चलती थीं। पहाड़ी इलाका होने की वजह से इस जगह पर भूमिगत ट्रेनें भी नहीं चलाई जा सकती थी। तब ऐसी स्थिति में कुछ इंजीनियरों ने Hanging train बनाने का फैसला किया।